पॉलिवूट की कुईन कंगना रनौत का शो लॉक अप धमाल मचा रहा है व्यूवर्शिप के मामले में तो शो ने कई बड़े सूपर इस्टार्स के शोस को पीछे छोड़ दिया है कंगना की होष्टिंग को दर्शे को का जबरदस्त प्यार और रिस्पोंस मिल रहा है उनके फैंस उनकी होष्टिंग को काफी ज्यादा पसंद करने लगे हैं जिसके बाद कंगना फूली नहीं समा रही है लेकिन बाकी के स्टार्स जिनको कंगना ने पीछे शोड़ दिया है वो उन्हें यानि कंगना को एप्रिशियेट नहीं कर रहे हैं लिहाजा कंगना ने इन तमाम स्टार्स को आड़े हातों लेने की खुद ठान ली है उन्होंने जहां अक्षे कुमार, प्रियंका चोपडा, रणवीर सिंग जैसे सूपर स्टार्स की धज्जे उड़ाते हुए उन्हें डौन किया मही अमिताब बच्चन और सल्मान खान के स्टार्डम की तारीव भी की जी हां कंगना ने अपनी तारीव में इंस्टाग्राम पर एक लंबी चोड़ी बात लिख कर एक स्टोरी पोस्ट की है उन्होंने लिखा है कि अक्षे कुमार, प्रियंका चोपडा, रणवीर सिंग जैसे कई सफल एक्स्टर्स ने होस्टिंग की है बले ही इन लोगों का करियर सफल रहा हो, लेकिन वो होस्टिंग में असफल रहे हैं अभी तक सिर्फ अमिता बच्चन, सल्मान खान और कंगना रनौत को ही सुपरिश्टार होस्ट बनने का सौभाग ये प्राप्थ हुआ है इस लीग में शामिल होना मेरे लिए बहुत बड़ी बात है वो यही नहीं रुकी, उन्होंने आगे लिखा काश मुझे ये बताने की जरूरत नहीं होती लेकिन कुछ जलन खोर, मुवी माफिया मुझे और मेरे शो को बदनाम करने की लगातार कोशिश कर रहे हैं इस वज़ा से मुझे ये करना पड़ा और मुझे इसे करने में कोई दिक्कत भी नहीं है अगर मैं दूसरों के लिए खड़ी हो सकती हूँ, तो मैं अपने लिए भी स्टेंड जरूर ले सकती हूँ इस जनरेशन की एक मात्र सक्सेस्फुल होश्ट बंदा वाकई एक अदभुद बात है हैश्टेग लॉक अप बताते चले कि आज के दौर में कंगना बॉलिवूड की सबसे महंगी एक्ट्रेस में से एक है इसके अलावा कंगना को पांच बर नेशनल अवार्ड भी मिल चुका है साथ ही उन्हें पदमशरी से भी सम्मानित किया जा चुका है यही वज़ा है कि पूरा का पूरा बॉलिवूड उनकी इस बेशुमार तरक्की से जला भुना हुआ बैठा हुआ है डेस्क रिपोर्ट चोपाल दरपन